दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको 28 December 2020 को जो ntpc का paper हुआ है उसमें जो जो भी क्वेश्चन आए हैं एक्चुअल में मैं आपको सारी जानकारी इसमें दूंगा। पहला क्वेश्चन इसमें क्या है, अंतर्राष्ट्रीय ओजोन संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका जो आंसर है वह 16 सितंबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय ओजोन संरक्षण दिवस। दूसरा क्वेश्चन, जैव विविधता संबंधित रामसर समझौते का संबंध किसके संरक्षण से है? तो इसका जो आंसर होगा आर्द्र भूमि संरक्षण से संबंधित है रामसर समझौता। तीसरा नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य के वर्तमान समय में मुख्यमंत्री कौन है? तो हेमंत सोरेन जो है इस समय झारखंड के मुख्यमंत्री हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, अनुच्छेद उनचास किससे संबंधित है? तो उनचास जो है वो राष्ट्रीय स्मारक स्थानों और वस्तुओं के संरक्षण से संबंधित है। अनुच्छेद आप जरूर याद करके जाइएगा paper देने से पहले। पांचवा नंबर, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का शुभारंभ किस राज्य से किया गया है? इसका आंसर जो है गोरखपुर से इसका शुभारंभ किया गया था। क्वेश्चन नंबर छः, दीपिका पल्लिकल किस राज्य से संबंधित है? सॉरी, दीपिका पल्लिकल किस खेल से संबंधित हैं? तो इसका जो आंसर होगा वो स्क्वैश होगा। जो भी प्लेयर हैं किस खेल से संबंधित है आप ये भी जरूर देख के जाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है ये। क्वेश्चन नंबर सेवन है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? तो इसका जो आंसर है पशुपति की पूजा करते थे सिंधु घाटी के लोग। Question number eight, world cup 2019 में कितनी टीम थी? तो जो इसका आंसर है दस। क्वेश्चन नंबर नाइन, Railway के पहले सीईओ किसे बनाया गया है? तो आंसर जो है वी के यादव, विनोद कुमार यादव को बनाया गया है पहला सीईओ Railway का। क्वेश्चन नंबर दस, किस बैंक का मर्ज पंजाब बैंक में किया गया है? Oriental Bank of Commerce and United Bank of India का मर्ज पंजाब बैंक में किया गया है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारत में रामसर साइट कितनी है? तो इसका जो आंसर है वो बयालीस, रामसर की टोटल बयालीस साइटें हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, पदार्थ की मात्रा को किस में मापा जाता है? तो इसका जो आंसर है वो किलोग्राम में मेजर किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह, गांधी जी के गुरु का क्या नाम था? इसका आंसर है गोपाल कृष्ण गोखले। क्वेश्चन नंबर चौदह, नियमित जनगणना कब शुरू की गई थी? तो उन्नीस अठारह सौ इक्यासी नियमित जनगणना की शुरुआत की गई थी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, एनेस्थीसिया के लिए किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? मतलब बेहोश होने के लिए किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? तो इसका जो आंसर वो है क्लोरोफॉर्म का प्रयोग किया जाता है बेहोश करने के लिए। क्वेश्चन नंबर सोलह है, कौन सा रोग विषाणु से फैलता है? तो इसका आंसर मतलब वायरस से फैलता है, इसका आंसर है चेचक, जो कि वायरस से फैलने वाला रोग है। केचुओं का पालन क्या कहलाता है? जो केचुओं का जो पालन होता है उसे वर्मी कल्चर बोला जाता है।
क्वेश्चन नंबर सत्रह, पहली वंदे भारत ट्रेन किन दो राज्यों के बीच चलाई गई? आंसर इसका है दिल्ली से बनारस के बीच पहली वंदे भारत ट्रेन चलाई गई थी। क्वेश्चन नंबर अठारह, भारत के किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो जो इसका आंसर वो है गुजरात, सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है भारत का। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति कौन थे? तो जो इसका आंसर है नीलम संजीव रेड्डी जो थे भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति थे। क्वेश्चन नंबर बीस, यूआरएल का फुल फॉर्म क्या है? तो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर इसका फुल फॉर्म होता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, चिकनकारी किस राज्य से संबंधित है? तो जी इसका आंसर उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर बाईस, सतलज नदी किस दर्रे से होकर गुजरती है? तो इसका आंसर है सीप किला दर्रा से सतलज नदी होकर गुजरती है। क्वेश्चन नंबर तेईस, भ्रूण को फूड कहाँ से मिलता है? इसका जो आंसर है प्लेसेंटा से भ्रूण को फूड मिलता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो एन एच फोर्टी फोर भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, बंगाल का विभाजन कब किया गया था? तो आंसर इसका है सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पाँच को बंगाल का विभाजन हुआ था। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, राजतरंगिणी के लेखक कौन है? तो आंसर है इसका कल्हण जो है राजतरंगिणी के लेखक है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? तो इसका आंसर है वाटसन और क्रिक ने डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल दिया था। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, बिहार के राज्यपाल का क्या नाम है? तो आंसर है इसका फागू चौहान जो है वो बिहार के राज्यपाल हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस उनतीस, भारत का सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो जो इसका आंसर है माहे, जो कि पुदुचेरी राज्य में है, भारत का सबसे छोटा जिला है। आगे क्वेश्चन नंबर तीस, विश्व पर्यावरण दिवस 2020 का थीम क्या था? तो इसका आंसर है जैव विविधता 2020 पर्यावरण का थीम था। क्वेश्चन नंबर इकतीस, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर है 22 अप्रैल। दोस्तों एक जल दिवस भी मनाया जाता है, वो 22 मार्च को मनाया जाता है, आप इसको भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह नारा किसने दिया था? तो बाल गंगाधर तिलक ने दिया था, यह बहुत ही फेमस नारा था। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, मुकुर्थी नेशनल पार्क भारत के किस राज्य में है? तो जो इसका आंसर है वो है तमिलनाडु। दोस्तों मेरे पास ये टोटल तैंतीस क्वेश्चन हैं। तो मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसा लगा है, मैं पर डे आपको अपडेट करता रहता हूँ, लेकिन आप वीडियो को ज़रूर देखिए पूरा और अपने दिमाग में रखिए और इसके आसपास के जो क्वेश्चन है उसको आप याद करना मत भूलिएगा, क्योंकि इसी से रिलेटेड सारे क्वेश्चन आएंगे। तो मेरे द्वारा दी गई जानकारी कैसा लगा, अच्छा लगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह का अपडेट के साथ।